आप यहाँ पर देख सकते हैं कि रोशनदान को slab यानी कि छत के तुरंत नीचे लगा दिया गया। और यदि हम सेकंड कंडीशन की बात करें तो सेकंड कंडीशन में आप देख लीजिए कि रोशनदान को slab से लगभग 9 इंच नीचे लगाया गया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि रोशनदान को लगाते समय रोशनदान को slab के कुछ इस तरीके से बिल्कुल नीचे लगाना चाहिए या फिर कुछ इस तरीके से slab से 9 इंच नीचे रखना चाहिए। इस वीडियो में हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से रीजन के साथ बताएंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप सभी से बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। तो रोशनदान के लोकेशन को लेकर आपने दो चीज़ें जरूर से जरूर देखी होंगी। पहला, रोशनदान को आपने कुछ इस तरीके से slab के जस्ट नीचे लगा हुआ देखा होगा या फिर कुछ इस तरीके से slab की तली से थोड़ा नीचे लगा हुआ रोशनदान आपने देखा होगा। तो रोशनदान लगाने के लिए इन दोनों में से कौन सी लोकेशन बेस्ट है या जानने के लिए चलिए हम आपको सिविल इंजीनियरिंग की बुक में लिए चलते हैं और दिखाते हैं कि वहां पर लिखा क्या है। तो यदि हम सिविल इंजीनियरिंग बुक की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि साधारण किस्म का रोशनदान कमरे की छत के तल से थोड़ा नीचे लगाया जाता है। यानी कि घर में हम कुछ इस तरीके से जो रोशनदान लगाते हैं इसको कुछ इस तरीके से slab के तुरंत बाद नहीं लगाना चाहिए, बल्कि कुछ इस तरीके से slab की तली से यानी कि slab के बॉटम से थोड़ा नीचे लगाना चाहिए। बट यहाँ पर यह स्पष्ट नहीं किया गया है कि हमें slab से कितना नीचे लगाना चाहिए। तो चलिए हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से दिखाते हैं कि यदि आप slab के बिल्कुल नीचे कुछ इस तरीके से रोशनदान को लगाते हैं तो इससे आपको क्या-क्या नुकसान हो सकता है और रोशनदान लगाते समय आपको slab से कितना नीचे रखना चाहिए। तो सिविल इंजीनियरिंग की बुक देखने के बाद आपका ये पॉइंट 100% क्लियर हो गया होगा कि रोशनदान को हमेशा slab की तली से थोड़ा नीचे लगाना चाहिए। बट यहाँ पे क्वेश्चन उठता है कि क्यों लगाना चाहिए। बट यदि हम नॉर्मली बात करें तो slab के बिल्कुल नीचे कुछ इस तरीके से यदि आप रोशनदान लगा लेते हैं तो आपको किसी भी तरह की टेक्निकल प्रॉब्लम तो नहीं आएगी। बट यदि आपने घर के अंदर कुछ इस तरीके से False ceiling लगाने की सोची तो उस सिचुएशन में आप False ceiling को जितना नीचे लगाने वाले हो उतने एरिया में किसी भी तरीके का गैप नहीं होना चाहिए। एग्जाम्पल की बात करें तो मान लीजिए आपको इस रूम में False ceiling लगानी है और यहाँ पर जो रोशनदान है वो slab के बिल्कुल नीचे लगा हुआ है और आपने डिसाइड किया कि हमें False ceiling slab से 4 इंच नीचे लगानी है, तो ऐसे में slab के नीचे 5 इंच और इसके साथ साथ जो False ceiling होगी उसकी मोटाई को जोड़कर slab के नीचे किसी भी तरह का गैप नहीं होना चाहिए। तो ऐसे में इस रोशनदान को निकालकर आपको मिनिमम 6 से 7 इंच नीचे करना पड़ेगा। तो यही कारण है कि रोशनदान लगाते समय हमेशा रोशनदान को slab से 9 इंच नीचे लगाना चाहिए, जिससे इन फ्यूचर यदि आप अपने घर के अंदर कुछ इस तरीके से False ceiling लगाने की सोचे तो आपको किसी भी तरह की तोड़फोड़ ना करनी पड़े। तो रोशनदान लगाने के इन दोनों तरीकों में ये तरीका बिल्कुल सही है। आपको इसी तरीके से slab के बॉटम से लगभग 9 इंच नीचे रोशनदान को लगाना चाहिए। सो उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।